इस वीडियो को आपने भी जरूर देखा होगा अरोपी निशादेवी हैं जो इससे पहले 2020 में धर्मशाला के फतेपुर में भी शिवलिंग तोड़ चुकी है मंदर में तोड़फोर की घटना सामनी आने के बाद इलाकी में सामप्रताईक तनाफ की स्थिली पैदा हो गई और तमाम हिंदो संगठन मुस्लिम दुकान दारों तो दुकान खाली करने की मांग करने लगी लेकिन कांगडा पुलिस के मुदाबिक इस घटना में कोई सामप्रताईक एंगल नहीं था आरोपी निशादेवी हिंदो धर्म से तालुक रखती है और उनकी मानसिक हालत ठीक नहीं है आधी अधूरी खबरों के बेसिस पर किसी जाती, धर्म या संप्रदाय के अगींस्ट कोई भी उपिनियन बनाने से बचे कम्यूनिल सेंटिमेंस को बढ़ावा देने वाली खबरों से सावधान रही सही और सठीक जानकारी के लिए न्यूस चेकर को फॉलो करे